रगना रानावा जी चुकि एंपी बन चुकी है और पर्लेमेंट के प्रिबलेज़ भी है अगर पर्लेमेंट चाहे तो उसको अपने इसाफ से इस मैटर को संसत में बलाकर इसको टैकल कर सकती है क्योंकि काफी गंभीर मामला किसी भी संसत को इस तरह से पब्लिक उसको उसके साथ साथ क्योंकि मैंने सुना था कि उसने जब थपड़ मारा था तो कुछ गंदे सब्दों का ही प्रियोग किया गया था तो ऐसी स्थिति में 499 जो डिफरमेंट का अपराद है ये भी बनता है देश की जानी मानी अभिनेत्री और मौजूदा सांसद जो की अब सांसद ब लगाया गया है यह मामला काफी हाइलाइट हो चुका है और अब तेजी से तूल पकर रहा है यही हम आपको जानकारी देने के लिए आगे हैं कि आखर इस तरह के मामले जब होते हैं जब किसी उजपत पर बैठे अधिकारी के साथ ऐसा कुछ होता है तो हमारा देश का वाई ऐसे मामलों पर होती है यही जानने के लिए आज हम आ गए हैं लखनोविश विद्याले के जो दूसरा कैमपस है यानि न्यू कैमपस के लौ फैकल्टी के डारेक्टर डाकेश कुमार सिंग के पास और उनसे जानते हैं इसकी पूरी जानकारी जो कल की जो घटना थी जो सब्सक्राइब तक लौ का प्रावधान है तो लौ इस पर एकदम क्लियर है सेक्शन 350 भारति दंड सहिता 1860 की धारा 350 जो है वह इस बारे में इस पर प्रावधान करती है कि कोई विवेक्ती जो कि कि किसी दूसरे को जो है या तो इंजरी या फियर या इनामिस कारिद करता ह अपने अपरादिक बल के द्वारा तो ऐसे सिती में जो इस धारा के अंतरगत परिश किया जाएगा जिसके लिए कि मैक्सिमम परिश्मेंट जो है तीन महिने की है और 500 रुपे जुर्माना प्लस चाहे तो वह दोनों ही परिश्मेंट को लगा जा सकता है साथी साथ अगर क अगर कोई कर्मियल फोर्स का यूज करता है तो ऐसे सिती में यह धारा काफी गंभीर हो जाती है और कम से कम मैक्सिमम परिश्मेंट जो है 352 में जो है वो तीन दो साल का परिश्मेंट है और फाइन भी से साथ दिया गया है इसके अतने कर अगर आप चाहे तो सेक्शन 323 के तहत चोट के लिए भी चोट एंजिरी को 323 में परिवासित किया गया था उसमें भी चाहे तो पुलीस चाहे तो इस पर धारा लगा सकती है क्योंकि वो उसने थप्रा मारा था तो यह चोट का भी मावला बनता है इसके लिए कि 323 में एक साल की सजा का कारवास या फाइन को भी किया गया है चुकि एक दूसरी पहलू से देखे कि कंगना रानावा जी चुकि एंपी बन चुकी है और पारलेमेंट के पिबलेज भी है अगर पारलेमेंट चाहे तो उसको अपने इसाफ से भी मैटर को संसत में बलाकर इसको टैकल कर सकती है क्योंकि काफी गंभीर माम तो कुछ गंदे सब्दों का ही प्रियोग किये गया था तो ऐसे स्थिति में 499 डिफेमेशन का अपराध है यह भी बनता है इसके लिए कि कोई बिवेक्ती सब्दों के माधियम से किसी करना रावना हो तो भारत के नहीं बलकि दुनिया की बहुत अच्छी एक्टेस है और पॉब्लिक डोमेन में उनका काफी नाम है तो उसकी एक इसकी एक इडेंटिटी है और काफी रिपूटेड महिला है अगर आपने सब्दों के माधियम से उसकी उसकी उसके डिफेमें किया है तो ऐसे सिति में सेक्शन 499 के तहत यह अपराध है और 500 में इसकी सजा लगबग दो साल की मैक्सिमम सजा दो साल की है प्लस फाइन भी हो सकता है और दोनों भी हो सकता है इसकी अत्रिक अगर हम जाएं देखेंगे तो CISF के अपनी अलग डिसेपूरी कमिटी चाहे तो इस मामले की जाच कर सके उसे खिलाब सस्पेंशन या ट्रमिशन का भी जो भी आजिस सब्सक्राइब कर सकती है तो कुल मिला के घटना काफी दुरभाग साली है और लौ में काफी इस पर प्रावधान इस संबंदे बनाये गया सर यानि कोई भी उच्च अधिकारी को अगर कोई भी थपड मारता है तो उस सभी पर यहीं सेम नियम यह सिर्प कंगना राजाओ और रावधी के लिए यह सेक्शन नहीं है बलकि सारे जो भी बेक्ती चाहें ओर और पर्सन भी हो अगर कोई बेक्ती किसी अगर यह कोई और सब्सक्राइब करता है कि अगर जो इस तरह की कानून है क्या इसमें किसी बी तरह सी जैसे स्पेंट हो गई अभी तो क्या उसे बहाल हो सकती है कि अपना एक अलग कारवाई होती है अब इस मैंने जहां तरह सुना है कि अफायर भी दर्ज हुआ है तो अब यह देखना इंट्रेस्टिंग हुआ कि कि पुलिस ने तीन सो पचास में या तीन सो तेईस में किस धारा में उनके खिलाब आप आप आयर दर्ज किया है तो जि इसके बाद यह देखा जाएगा कि किस परिस्तियों में और कैसे उन्होंने यह चार्ज जो अपराद किया है कलेक्शन के बाद यह फाइनल रिपोर्ट पुलिस समिट करें कि उसके बाद ही देखना होगा कि यह कौन सा इनके खिलाब अपराद बनता है तो यकीनन डॉक्ट साथ मार पीट करना एक दंडनी अपराद है और कानून के तहत सक्त सक्त कारवाई ऐसे मामलों पर की जाती है तो यकीनन यह जानकारी आपके लिए महत पूर रही होगी तब तक जुड़े मेरे साथ मैं लखनो से अंचली सिंग राजपूत न्यूस 18